हमारे बीच एक महान आत्मा आरसीएम माता नहीं रही। तो उनकी आत्मा की शांति के लिए आप सभी साथियों से अनुरोध करता हूं कि अपने जगह पे एक मिनट की खड़ा होकर के मौन रखेंगे ताकि उस महान आत्मा को शांति मिले। तो सभी से निवेदन है कि अपनी जगह खड़ा जरूर हो जाए। सभी साथी बैठ जाए अपनी जगह। और आज जैसे कि हमारी इस कार्यशाला में डेली अलग अलग प्रोडक्ट की हमको शानदार ट्रेनिंग मिलती है, तो आज स्वास्थ्य वर्धक और पर्यावरण को ध्यान में रख के दीपक परिहार सर ने बहुत शानदार प्रोडक्ट लॉन्च किया था। और बड़ा हमारे लिए गर्व की बात है कि हम पशु पक्षियों को बचाते हुए अपनी शरीर में जो प्रोटीन का रिक्वायरमेंट होता है उसको वेज फॉर्म में हम कैसे ले सकते हैं। तो आज हमारे बीच में बहुत ही शानदार ट्रेनर हैं चाहत समोटा जी। तो आप सबके शानदार ताली के बीच इनवाइट करता हूं कि आए सर और आज की ट्रेनिंग चालू करें। चाहत समोटा सर।
जय RCM सर, आवाज़ आ रही है मेरी?
यस, हाँ, क्लियर आवाज सर आपका।
Thank you, thank you so much. सबसे पहले तो आज RCM परिवार के लिए एक बहुत दुख दुखद भरा दिन है। एक महान शख्सियत को हमने खोया है आज। तो सबसे पहले तो मैं भगवान से यही कामना करता हूँ, पूरी गुड डॉट टीम यही कामना करती है कि इस मुश्किल की घड़ी में उनके परिवार को हिम्मत प्रदान करे और दिवंगत आत्मा को शांति प्रदान करे। आ, मेरी तरफ से भाव, पूरे भाव के साथ श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ मैं। आ, जैसा सर ने बताया कि हम आ, ये जो हमारी कार्यशाला है जिसमें हम यूएस के माध्यम से अलग अलग प्रोडक्ट को जानने का रोज एक संकल्प लेते हैं, उसी कड़ी में आज जो है सात अगस्त 2022 गुड डॉट के बारे में जो जानकारी देने के लिए मैं आप लोगों के बीच में आया हूँ। नाम मेरा चाहत समोता है, गुड डॉट के लिए मैं मार्केटिंग को हेड करता हूँ। सबसे पहले तो आप सबका स्वागत है इस ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन में, जहाँ पे आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे एक ऐसा प्रोडक्ट है आपके पास, एक ऐसी जादू की छड़ी है आपके पास जो आपके आने वाले कल को बदल सकती है, जो आपके आने वाली तकदीर को बदल सकती है। बट शर्त इतनी है कि आपको उस चीज को समझना पड़ेगा, वो विजन को अपने अंदर डेवलप करना पड़ेगा। और उस विजन के बारे में भी मैं आज बात करने वाला हूँ कि कैसे।
जिस चीज के पीछे पूरी दुनिया आज 2022 में भाग रही है, वो चीज हमारे पास चार पांच सालों से ऑलरेडी है, लेकिन हम उसकी ताकत को पहचान नहीं पा रहे, हम उसकी ताकत का जो पूर्ण इस्तेमाल है वो नहीं कर पा रहे। तो उसके बारे में मैं आज आपको इस सेशन के माध्यम से बताने का पूरा प्रयास करूंगा। और भी जितने भी साथी है आपके, उनको जल्द से जल्द जोड़िए इस सेशन में, क्योंकि आज का सेशन आपको ये क्लियर जरूर कर देगा कि क्यों फ्यूचर के लिए गुड डॉट आपके लिए, हम सब के लिए, इस देश के लिए, इस दुनिया के लिए, इस प्रकृति के लिए, हर एक चीज जो इस दुनिया में मौजूद है उसके लिए कितना जरूरी है। और अगर अभी भी हम नहीं सुधरेंगे या सुधारेंगे लोगों को, तो आने वाला कल हमारे लिए और भयंकर सा होने वाला है। क्योंकि जिस प्रकार से दुनिया गुजर रही है, आपने फिर से सुना है कि कोविड नाइन्टीन का धीरे धीरे छोटा मोटा प्रकोप फिर से चालू हो गया है, लेकिन घबराने की बात नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी वैक्सीन हम लोगों ने ले ली है, हम न्यूट्रिशन लेते ही आ रहे हैं, तो घबराने की बात नहीं है, लेकिन तैयारी करने का सही समय आ चुका है हमारे लिए। आ, आ, मेरी स्क्रीन आपको दिख रही है?
अभी नहीं दिख रहे, प्रोसेस हो रहा है। हाँ अब दिख रहा है सर।
दिख रहा है सर?
हाँ क्लियर हो आ गया।
तो गुड डॉट हमें आ, एक फ्यूचर का एक बहुत ही बड़ा रिवोल्यूशन है जिसको समय से पहले गुड डॉट ने किया। जैसा मैं आपको हर मीटिंग में या गुड डॉट का कोई भी ट्रेनर या स्वयं जो हमारे डायरेक्टर है दीपक सर, वो भी आप लोगों को बताते आ रहे हैं कि कैसे समय से पहले हम इस चीज को बनाया है। और उसके लिए अब हमें ये समझना जरूरी है कि अगर अभी भी हम इस पे काम करना नहीं चालू करेंगे तो आने वाले कल में बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां हमारा जिस जिस घर की नींव हमने रखी है, जिस घर को बनाने में हमने मेहनत की है, जिस प्रोडक्ट को गांव-गांव तक लोगों तक पहुंचाया है, लोगों लोगों को समझाया है, लोगों से लड़े हैं कि आपको अब एक बेहतर जिंदगी जीनी है, नॉनवेज को छोड़ना है, अनहेल्दी प्रोडक्ट को छोड़ना है, उसको कोई और ले जाएगा, क्योंकि आने वाला कल बहुत ज्यादा ब्राइट है। 2017 में जब ये ये प्रोडक्ट लॉन्च हुआ, हम अगर इसकी बात भी करते थे तो लोग हमारा मजाक उड़ाते थे। आप सब लोग इसके गवाह हैं कि हमारा मजाक उड़ाया जाता था कि ये क्या पागल हो गए क्या, veg veg non veg veg कैसे हो सकता है। 2017 का वो दिन था और आज 2022 में हम लोग हैं। और कुछ वीडियोस मैं आपको दिखाता हूं, आप लोगों ने देखी होगी कि आज हर जगह इंडिया के सबसे बड़े-बड़े न्यूज चैनल्स हो, चाहे न्यूज पेपर्स हो, मीडिया हो, गवर्नमेंट हो, हर जना सिर्फ एक ही बात कर रहा है, वो है प्लांट बेस्ड मीट। तो ये वीडियो है दो, जो अगर आप में से किसी साथी ने नहीं देखी तो इस वीडियो को आप जरूर देखें।
विदेश के बाद अब भारत में भी शाकाहारी मीट का कारोबार इतना हिट हो रहा है कि कंपनियों के साथ सेलिब्रिटी भी उसमें अपना हाथ आजमा रहे हैं। मीट की शक्ल लेकिन अंदर माल वेजिटेरियन, खासकर खाकर कोई फर्क ही ना कर पाए।
इस बात ने ही पूरी दुनिया को हैरत में डाला हुआ है और वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों तरह के लोगों को यह खूब पसंद आ रहा है, क्योंकि प्लांट बेस्ड मीट के जरिए जिन वेजिटेरियन लोगों ने कभी मांस चखा भी नहीं, उन्हें मांस न खाकर भी उसे टेस्ट करने का मौका मिल रहा है। वहीं जो नॉन वेजिटेरियन लोग मीट खाना छोड़ना चाहते हैं लेकिन उन्हें उसका टेस्ट इतना पसंद है कि उसे छोड़ ही नहीं पा रहे, उन्हें भी शाकाहारी मीट का आइडिया पसंद आ रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि प्लांट बेस्ड मीट दिखने में, छूने में, स्वाद में, यहां तक कि अपनी महक में भी बिल्कुल जानवर के मांस की तरह ही होता है, लेकिन वो मांस होता ही नहीं। वो बनता है शाकाहारी चीजों से, जैसे दाल, मटर, सोयाबीन और नारियल का तेल। विदेश में शाकाहारी मीट का फंडा इतना हिट हुआ कि भारत में भी अब कई कंपनियां इस बिजनेस में एंट्री ले रही हैं। कुछ ही वक्त में प्लांट बेस्ड मीट का कारोबार इतना तेजी से बढ़ा है कि अनुमान है कि 2030 तक इसका बिजनेस 100 करोड़ डॉलर यानी भारतीय रुपयों में 8000 करोड़ रुपए तक पहुंच जाएगा।
बड़ी बड़ी न्यूज चैनल्स है, हम लोग रोज देखते हैं। इंडिया न्यूज का एक और है।
देश में प्लांट बेस्ड मीट यानी शाकाहारी मीट का कारोबार अब तेजी से बढ़ रहा है। शाकाहारी मीट जो है वो ऐसा कॉन्सेप्ट है जो दुनिया भर में वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन लोगों को खूब पसंद आ रहा है। यानी कि शक्ल जो है वो मीट की, लेकिन वो होगा मांस नहीं। प्लांट बेस्ड मीट यानी शाकाहारी मीट खाकर कोई फर्क ही नहीं कर पाएगा कि वो मीट खा रहा है या फिर कटहल की पकौड़ियां। कटहल में भी उतना मीट स्वाद नहीं होता है जितना प्लांट बेस्ड मीट यानी कि शाकाहारी मीट में है, क्योंकि देखने, छूने, स्वाद करने में और महक में ये बिल्कुल हूबहू मीट जैसा ही है। अब सवाल यह है कि बनता कैसे है? तो शाकाहारी मीट दाल, मटर, नारियल तेल और सोयाबीन से बनाया जाता है, क्योंकि सोया की बनावट बिल्कुल चिकन की तरह होती है। लेकिन असल सवाल यह है कि स्वाद की नकल कैसे की जाती है। तो चिकन के जायके के लिए खमीर के अर्क का इसमें इस्तेमाल किया जाता है। ये फंडा इतना हिट है कि भारत में भी कई कंपनियां अब इस मीट कारोबार में हाथ आजमाकर करोड़ों का मुनाफा कमा रही हैं। दावा है कि 2030 तक।
तो आप देखिए हर जगह, मतलब मुझे तो ये हंसी आती है, हम सबको हंसी आनी चाहिए कि ये लोग जिस चीज को आज बोल रहे हैं 2022 में, वो हम 2017 से पूरे भारत के कोने कोने में फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। फर्क इतना था कि हमारे पास कोई बड़ा शख्सियत नहीं थी जो उसको फेम दे सके, लेकिन क्यों, क्योंकि अब बहुत बड़ी बड़ी सेलिब्रिटी इस बिजनेस से जुड़ चुकी है, इस वजह से इसका फेम जो है वो बढ़ गया है और हर न्यूज चैनल आज इसकी बात कर रहा है। आप देखेंगे इंडिया में मैं बात करूं, नीरज चोपड़ा हमारे साथ जुड़े हुए हैं जो एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी है। उसके अलावा विराट कोहली हो गए, रितेश देशमुख हो गए, जेनेलिया डिसूजा हो गए, अनुष्का शर्मा हो गए, ये सब। और अभी रिसेंटली टाटा ने भी अपना प्रोडक्ट लॉन्च कर दिया है प्लांट बेस्ड मीट का। तो ये सब लोग अगर जो सक्सेसफुल लोग हैं आज भारत के, अगर मैं क्रिकेट की बात करूं तो विराट कोहली है, फिल्म इंडस्ट्री की बात करूं तो अनुष्का शर्मा है, ये सारे सक्सेसफुल। और, और स्पोर्ट्स की बात करूं जो असली में देश का गौरव बढ़ाते हैं नीरज चोपड़ा, वो हमारे साथ जुड़े हैं। तो आज की तारीख में भारत का हर एक फ़ेमस सेलिब्रिटी किसी न किसी प्लांट बेस्ड मीट कंपनी के साथ जुड़ा हुआ है, जुड़ना चाहता है क्योंकि उसे पता है कि ये आने वाले कल का प्रोडक्ट है। और हमें गर्व होना चाहिए कि ये प्रोडक्ट हमारे पास आज से नहीं, बहुत सालों से हमारे पास है और हम लोगों को बता, बताए जा रहे हैं, लोगों को सिखाए जा रहे हैं। लेकिन अब क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया है, जब तक अभी तक हम थे तब हमारे पास एक मोनोपोली थी, अभी भी मोनोपोली मैं कह सकता हूँ क्योंकि जो हमारी रीच है, जो RCM की रीच है कि भारत के छोटे से छोटे गाँव में जहाँ हम पहुँच सकते हैं वहाँ कोई बड़ी कंपनी का डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है, तो वो फायदा तो हमें है अभी भी। लेकिन क्योंकि बड़े बड़े सेलिब्रिटीज जुड़े हैं और भारत का जो मार्केट है वो इन्फ्लुएंस होता है इन सेलिब्रिटी की वजह से, तो हमें कोशिश ये करनी है कि अब हमें गुड डॉट के प्रोडक्ट को इतनी तेजी से प्रमोट करना है, इतनी तेजी से आगे बढ़ाना है, क्योंकि अल्टीमेटली अगर प्लांट बेस्ड मीट की बात पूरी इंडिया करेगी, लेकिन बिकेगा प्रोडक्ट वही जो सबसे अच्छा है और जो सबसे किफायती है। और आप अगर आप में से किसी को शक हो तो आप मार्केट में अवेलेबल किसी भी प्लांट बेस्ड मीट प्रोडक्ट को आप लेके आइए और गुड डॉट के उसी वर्जन के प्रोडक्ट से कंपेयर कर लिए, आपको जान के आश्चर्य होगा ना तो उस प्राइस में कोई दे पा रहा है, ना कि कोई उस क्वालिटी का प्रोडक्ट दे पा रहा है जिस क्वालिटी का प्रोडक्ट गुड डॉट के पास है, जिस क्वालिटी का प्रोडक्ट RCM के पास है। तो ये हमारे लिए गर्व की बात होनी चाहिए। आज बहुत तेजी से मार्केट बढ़ेगा। अब आप सोचिए, मैं आपको अगर पोटेंशियल को एक एग्जांपल के तौर पे बताऊँ, मोमोज एक इंडिया में कुछ समय पहले बिल्कुल पॉपुलर नहीं था। अगर मैं चार पाँच छह साल पहले की बात करूँगा, मोमोज नाम की चीज कोई चाइनीज रेस्टोरेंट हो गया या जापानीज रेस्टोरेंट हो गया, उसके अलावा मिलता ही नहीं था। लेकिन फिर एक आंधी चली मोमोज की, उस आंधी के बाद आज आप, मुझे लगता है आप जिस भी शहर में है ना, आपके वहाँ आसपास ठेले पे मोमोज का ठेला आपको मिल जाएगा जहाँ पे मोमोज बिकते हैं। और इतने मतलब इतने बड़े लेवल पे मोमोज को इंडिया ने पसंद किया कि आज हर गली कोने पे आपको मोमोज मिल जाते हैं। और इस वजह से मोमोज का मार्केट जो इंडिया में शायद एक शून्य था कुछ सालों पहले, आज इतनी बड़ा मार्केट बन गया है कि जिसकी आप कल्पना भी नहीं कर सकते। बड़ी बड़ी ब्रांड अपने प्रोडक्ट्स बना रही है, अपनी चेन खोल रही है, आउटलेट चेन खोल रही है। तो ये बताता है कि अगर भारत को किसी चीज का स्वाद पसंद आ जाता है तो वो पागलों की तरह उसके पीछे पागल हो जाते हैं। और यही होने वाला है, प्लांट बेस्ड मीट इंडस्ट्री अब मेन स्ट्रीम में जाने वाली है। और मेन स्ट्रीम में जाने के बाद जब लोग इधर उधर भागेंगे प्लांट बेस्ड मीट पे, तो अगर उसको सही जगह पे हमारा प्रोडक्ट मिल जाता है, यानी कि पहली जो जगह होने वाली है वो होनी है रेस्टोरेंट्स। रेस्टोरेंट्स हो गए, छोटी रेडी वाले हो गए, जितने भी जो भी रेडी टू ईट प्रोडक्ट बेचते हैं बना के, वहाँ पे जाएँगे लोग सबसे पहले इसको ट्राई करने के लिए। और वहाँ अगर ये फंडा हिट हो गया तो पूरे भारत में ये तूफान की तरह फैलने वाला है। आप ये मेरी बात को आज नोट कर लीजिए। और अब हमारे पास मौका है कि वो आंधी जो चलने वाली है, उस आंधी में हमें भी बहना है साथ में, कि हमें पीछे रह जाना है और इस इस मौके का फायदा हम नहीं उठा पाएँगे। तो मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट अभी यही होने वाली है कि आप कमर्शियल लेवल पे अब सोचिए, हम लोग घर में तो मुझे यकीन है जितने लोग यहाँ मौजूद है घर पे तो हम लोग यूज कर ही रहे, रेगुलर यूज कर रहे हैं, हमारे आसपास पड़ोसियों को, सद-, अ, हमारे रिश्तेदारों को, सबको दे रहे हैं। लेकिन अब वक्त आ गया है कि हमें थोड़ा आगे सोचना पड़ेगा और हमें, मैं आपको दिखा रहा हूं कि आने वाला कल क्या होने वाला है। अब इस कल को समझ के आपको, मैंने पिछली मीटिंग में भी बोला था कि हमें हर रोज एक ना एक रेस्टोरेंट में जाना ही जाना है। आप एक अपना रूटीन का जो आपका शेड्यूल होता है उसमें एक पॉइंट बना लीजिए कि मुझे जाना ही जाना है। और अगर आपने अपने शहर में, अपने गांव में, अपने कस्बे में, अपने, अ, जो भी आप जहाँ पे भी रहते हैं वहां पे अगर आपने एक दो जगह भी आपने अपना प्रोडक्ट चालू करवा दिया तो पूरा शहर कॉपी करेगा और आपको उसका सबसे बड़ा फायदा होने वाला है। जो मैंने आपको जो मोमोज का एग्जांपल दिया, आज हर, हर रेडी वाला हो, हर गली कूचे में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा ना। पहले जिस तरह हमारे, अ, पानी, पानी पताशे, पता नहीं आपके यहाँ क्या बोलते हैं, हमारे यहाँ पानी पताशे बोलते हैं, जैसे उसके, उसके हर जगह ला-, ठेले होते हैं, अ, आउटलेट्स होते हैं, वैसे मोमोज के होने लग गए। तो ये कल्चर बहुत इंडिया में भयंकर है। जब खाना इंडिया को पसंद आता है कुछ भी तो वो पागल हो जाता है उस चीज के लिए। और वो हमारे पास अब मौका है क्योंकि अब बड़े-बड़े लोग इसकी बात करें, पहले न्यूज पे नहीं आता था। अगर एक RCM डिस्ट्रीब्यूटर की रीच लिमिटेड है, हम लोग जब 2017 से इस पे काम कर रहे हैं तो हम 10 लोगों को बता सकते हैं, 20 लोगों को बता सकते थे, लेकिन आज न्यूज चैनल के माध्यम से पूरे भारत को, पूरी दुनिया को पता चल गया कि ऐसा कुछ है और भारत में गुड डॉट कुछ भी हो आज तक नंबर 1 कंपनी है। और उम्मीद करूंगा कि नंबर 1 कंपनी रहे अगर हम सब लोग मिलके इस तरह से काम करें, चाहे वो विराट कोहली की कंपनी हो, रितेश देशमुख की हो, हम सब उनसे अभी तो आगे है। और अगर ऐसे ही और इसी से तेज गति से काम करते रहे तो हम इससे भी आगे जाने वाले हैं, क्योंकि जो मार्केट है जैसे अभी बताया 8,000 करोड़ का विद इन 8 ईयर, 8 साल में, मतलब हर साल 1,000 करोड़ का मार्केट इसका बढ़ने वाला है। मतलब स-, स-, साल दर साल 1,000 करोड़ बढ़ेगा और 2030 तक 8,000 करोड़ का होने वाला है। तो फाइ-, अब ये पैसा किसी ना किसी कंपनी को तो मिलेगा अगर 8,000 करोड़ का होगा। ये तो है नहीं कि, कि ये अगर ये, ये डेटा पे बेसिस है, डेटा के बेसिस पे बोला गया है, तो अब किसी ना किसी कंपनी को मिलेगा। तो अब किस कंपनी को मिलेगा वो हम लोग डिसाइड करेंगे। या तो हम लोग मेहनत करके उस पे काम कर ले, या फिर टाटा हो गया या विराट कोहली की कंपनी हो गई, वो उसका फायदा उठा ले। लेकिन हमारे पास पावर ये है कि हमें पहले से सब कुछ पता है, हमारे पास पहले से ये प्रोडक्ट है, हमारी रीच उनसे ज्यादा है, हमारे पास ऑलरेडी इसको कैसे बनाते हैं, कहाँ तक पहुंचना है, सब कुछ हमको पता है। बस करने की स्पीड को बढ़ाना है। तो ये जो 8,000 करोड़ में से अगर इसका 30-40% भी गुड डॉट के पास शेयर आ जाता है, मैं तो 50% भी नहीं कह रहा हूँ, 30% भी आता है, तो हम सब, हम सब एक बहुत नेक्स्ट लेवल पे आगे बढ़ने वाले हैं। और यूएस और यूरोप की अगर मैं बात करूं तो एक अलग सेक्शन है, प्लांट बेस्ड मीट का एक अलग सेक्शन है। आ, हर स्टोर में, हर ग्रोसरी स्टोर में आपको प्लांट बेस्ड मीट का एक अलग सेक्शन मिलेगा। इंडिया में आपको पता है RCM वंडर वर्ल्ड्स में, पीयूसी में हमारा एक अलग सेक्शन होता है गुड डॉट का। लेकिन अब ये होने वाला है कि हमारा तो चलो सालों से होता रहा है, लेकिन अब जो नॉर्मल आउटसाइड मार्केट है उसमें भी एक अलग सेक्शन डाला जा रहा है कि हाँ ये पौधों आधारित मांस है या है, हेल्दी फूड है। तो इंडिया कॉपी करता है यूरोपियन कल्चर को, इंडिया कॉपी करता है अमेरिकन कल्चर को, और इंडिया तब सीखता है जब कोई बड़ा आदमी बोलता है। इंडिया का ये कल्चर है कि जब तक कोई बड़ा आदमी नहीं बोलेगा हम लोगों को बात पे विश्वास नहीं होता। तो अब बड़े आदमियों ने भी बोलना चालू कर दिया है फिलहाल, तो अब उसका फायदा तो हम उठा सकते हैं। इतना हमको काम करना है कि घर घर में इस प्रोडक्ट को पहुंचाना है। और फ्यूचर की मैं बात करता हूँ, एक स्टोरी मैं आपको बताऊंगा, उससे पहले नियोम सिटी के बारे में मैं डिस्कस करूंगा। अगर आप में से किसी को पता है या नहीं पता है तो मैं बताता हूं आपको। नियोम एक फ्यूचर सिटी है जो सऊदी अरेबिया में बनने जा रही है। एक सीधी लाइन में बनने वाली सिटी है जिसमें आपके फर्स्ट जो लेवल होता है, ग्राउंड लेवल, उस पर किसी भी प्रकार का ट्रांसपोर्टेशन अलाउड नहीं है, मतलब आप पैदल चल सकते हैं। सेकंड लाइन पे गाड़ी है और थर्ड लाइन पे आपकी ट्रेन वगैरह है। और जनरली जो हमारी सिटीज होती है वो राउंड बनती है, लेकिन ये स्ट्रेट लाइन में बनने वाली है। इस सिटी को बनाने के पीछे सऊदी अरेबिया का जो कारण है वो ये है कि उन्हें पता है कि ऑयल आज नहीं तो कल खत्म होने वाला है, और ऑयल खत्म होने के बाद वो लोग करेंगे क्या, जब उनका मेन कारोबार ही ठप हो जाएगा तो करेंगे क्या। तो उन्होंने, उनके पास दो ऑप्शन है, या तो वो रुके कि ऑयल कब खत्म हो और फिर हम कुछ और सोचे, या फिर पहले से ही तैयारी कर ले, कुछ ऐसा बना दे कि पूरी दुनिया उसको देखने के लिए पागल हो जाए। जैसे दुबई आज वर्ल्ड का हब बन चुका है, जिसके पास खुद का पानी भी नहीं है, जिसके पास खुद का बारिश भी नहीं होती, लेकिन आज पूरी दुनिया की सबसे बिजिएस्ट एयरपोर्ट वहां पे है और सबसे ज्यादा नेशनलिटी के लोग वहां पे रहते हैं। तो इसका कारण क्या था? सोच फ्यूचरिस्टिक थी। और सऊदी अरेबिया भी यही कर रहा है कि फ्यूचरिस्टिक सोच के साथ आज ही वो सिटी बना रहा है जो उनको फ्यूचर में फायदा पहुंचाएगी। कहने का मतलब ये है कि हम या तो इंतजार करें कि कब कब डिजास्टर होगा या कब हमारे ऊपर आपदा आएगी फिर हम उस पर एक्शन ले, या फिर हम पहले से तैयारी करें। तो तैयारी बड़ी बड़ी देश से हमें ये सीखने को मिलता है कि हमेशा तैयारी पहले करने वाला ही आगे जाके सक्सेसफुल होता है। एक छोटा सा एग्जाम्पल है, सऊदी अरेबिया जो एक रेगिस्तान है, वहां पे ये लोग बर्फबारी तक करवाने वाले हैं। इस वीडियो के माध्यम से देखिए जो इनकी माउंटेन सिटी होने वाली है नियोम के अंदर।
Journey to new heights, a unique global destination driven by cutting-edge technology, set in a pristine landscape. The pinnacle of mountain living in Neom. This is Trojena. Breathtaking architecture and innovative engineering fold seamlessly into the natural landscape. Ascend to a vertical village, a portal connecting the digital and the physical.
The seasonal climate provides a multitude of high-altitude adventures in the Arabian Peninsula with the region's first outdoor ski experience. You can climb and hike or row and sail, live in luxury on the mountain slopes, or vacation on a lake. Enjoy the buzz of world-class entertainment and culture, or the serenity of nature and wildlife, the crisp mountain air and the world's most advanced health and well-being center. Nourish both body and soul. And as night falls, you can witness the stars as you've never seen them before. Welcome to Trojena, the mountains of Neom.
ये दिखाने का सिर्फ एक ही मकसद था मेरा कि जो हम सोच भी नहीं सकते वो दुनिया कर रही है। आज इंडिया में हम और हमारी रोडें सही करने की बात कर रहे हैं, ये एक ऐसा शहर बना रहे जिसमें बर्फ गिरेगी एक रेगिस्तान में। तो सोच की बात है, बात सिर्फ सोच की है कि हमें अगर फ्यूचरिस्टिक रहेंगे तो जीतेंगे, फ्यूचरिस्टिक नहीं रहेंगे तो हारेंगे। बहुत सारे एग्जाम्पल है, एक और एग्जाम्पल स्टोरी आपको सक्सेस स्टोरी बताता हूँ मैं। पेटीएम हम सब लोगों की जिंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुका है आज। जब उसका जो मालिक था, जो उसका फाउंडर था, 8 जुलाई अलीगढ़ उत्तर प्रदेश के एक छोटे से गांव में वो पैदा हुआ था उन्नीस सौ, अ, अ, उन्नीस, नाइनटीन सेवेंटी एट में। हिंदी मीडियम से उन्होंने शिक्षा प्राप्त की और 15 साल की उम्र में जब दिल्ली के कॉलेज में गए इंजीनियरिंग में, तब उनका एक बार, अ, कोई कन्वर्सेशन चल रहा था जिसमें उन्होंने को इंग्लिश में बात करनी थी, लेकिन वो हिंदी में बात करते थे क्योंकि उनको इंग्लिश आती नहीं थी। उनका मजाक उड़ाया गया कि भाई कहाँ से आया है तू जाहिल, तेरे को इंग्लिश नहीं आती आज की दुनिया में। उन्होंने इस चीज को बहुत गहराई से अपने दिल पे लिया और उन्होंने रेगुलर अपनी लाइब्रेरी जाके अपनी इंग्लिश को मजबूत किया, इतना मजबूत किया कि आज जब उन्होंने, अ, न-, नौ, वन नाइन सेवन करके कंपनी चलाई जिसपे उन्होंने लोन लिया था, उसको भी बड़ी मुश्किल से उन्होंने चुकाया और फाइनली 2010 में अपने उन्होंने हिम्मत ना नहीं हारी और पेटीएम करके जो आज हम लोग यूज करते हैं उसको एस्टेब्लिश किया और आज इंडिया की सबसे बड़ी पेमेंट गेटवे ऑनलाइन कंपनी है, जिसकी लिस्टेड कंपनी है, जिसकी वैल्यूएशन है 5.4 बिलियन डॉलर्स। तो एक ऐसा आदमी जो उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के छोटे से गांव में पैदा हुआ, जिसको मजाक उड़ाया गया क्योंकि उसको इंग्लिश नहीं आती थी, उसने हार नहीं मानी, इंग्लिश सीखी। और जिस आदमी को इंग्लिश नहीं आती थी वो सोचे डिजिटली इंटरनेट की दुनिया की सबसे सबसे शानदार और सबसे जरूरतमंद ऐप को भारत में लेके आया पेटीएम के माध्यम से। तो कहने का तात्पर्य दो है, दो चीजें हमें नहीं करनी है, एक तो हार नहीं माननी है और एक फ्यूचरिस्टिक होना है। ये नहीं सोचना है कि मैं कहाँ से हूँ, क्या मुझे आता है। अगर आप चाहे तो आप सब कुछ कर सकते हैं। ये बताया है पेटीएम वाले ने और नियॉन फ्यूचर सिटी ने बताया है कि हमें फ्यूचर का सोचना है। इन दोनों चीज को जब आप क्लब कर लेंगे ना अपनी जिंदगी में, तो हंड्रेड परसेंट आपको कोई भी चीज मुश्किल नहीं लगेगी। और वही आपको हमें आगे वाले समय में गुड डॉट के साथ मिलके करना है। और जो हमारा मकसद है कि इस दुनिया में हर सारी अनहेल्दी चीजों को हटाना है और एक हेल्दी लाइफस्टाइल की त, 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 के लिए हमें गुड डॉट के साथ आगे बढ़ना है। और आरसीएम का कोई भी प्रोडक्ट हो, चाहे वो हेल्थ गार्ड हो, बिस्किट हो, गुड डॉट की पूरी रेंज है, हर प्रोडक्ट बाहर मौजूद किसी न किसी बुरी चीज का रिप्लेसमेंट है। या मान लीजिए, और, और इसके फैक्ट्स हम लोग आपको देते हैं। आपको पता है कि हमारे पास फैक्ट्स है कि कैसे नॉनवेज हमारे हमारी बॉडी को नुकसान पहुंचाता है और कैसे हमारे प्रोडक्ट में नॉनवेज से ज्यादा प्रोटीन है, ज्यादा डाइटरी फाइबर, ये सारे फैक्ट्स है। कोई भी बातें हवा में नहीं है, हर चीज का फैक्ट है कि आपके ऑयल में कितना बेटर उसमें जो होता है परसेंटेज वो होता है, आपके बिस्किट में कितना फाइबर होता है, मैदा नहीं होता, आपकी नूडल्स में मैदा नहीं है, पी प्रोटीन है, आपके गुडसिप में विटामिन है, नेचुरल इंग्रेडिएंट्स है। तो हर चीज का प्रूफ है हमारे पास, लेकिन हम उसको लोगों तक पहुंचाएंगे तो ही लोग, लोगों को पता चलेगा। अगर हम पहुंचाने में सक्षम नहीं हो पाएंगे तो आप, हमें तो पता है कि है, बट मेरे अंदर मैं अगर आपको आज नहीं बताऊंगा तो आप, आपको भी नहीं पता होगा। तो ऐसे हमें पहुंचाना जरूरी है। हम सिर्फ ये बोल दे कि हमारे प्रोडक्ट हेल्दी है, वो चीज हमें फायदा नहीं देगी। हमें फायदा ये देगी जब हम उनको बताएंगे कि इस तरह से आप जो खा रहे हो वो आपको नुकसान दे रहा है और इस तरह ये चीज आपको फायदा देने वाली है जो हमारे प्रोडक्ट है। और मिलावट का दौर है, चाहे दूध हो, आप देखिए कमर्शियलाइजेशन की दौर पूरी दुनिया बढ़ रही है, किसी एक देश दूसरे देश से लड़ा रहा है तो मिलावट करना तो बड़ी आम सी बात है आज की दुनिया में। तो चाहे वो दूध हो, चाहे वो फल सब्जी हो, चाहे चावल हो प्लास्टिक के, मीट यहाँ पे है नहीं बट मीट हो, हर मीट मतलब अगर आप, आप गोट की मीट ले रहे हो और आपको उसके साथ डॉग की मीट, आपको पता ही नहीं है कि आप डॉग को खा रहे हो और आप गोट के मीट के नाम पे आपको डॉग का मीट बेचा जा रहा है। तो हर जगह मिलावट है। और यकीन मानिए आरसीएम जो आदरणीय टीसी सर हमारे, आ, उनका शुरू से एक मकसद रहा है कि हर चीज कॉम्प्रोमाइज हो जाए लेकिन लोगों की सेहत कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए। इसलिए आज तक एक भी ऐसा प्रोडक्ट उन्होंने आने नहीं दिया जो आप लोगों की, हम लोगों की सेहत को नुकसान पहुंचाए। ये चीज हमारे लिए बहुत बड़ी है। आज जा दूसरी कंपनियां सिर्फ और सिर्फ पैसे कमाने के चक्कर में गलत सामान बेच रही है। आज अगर नूडल्स की बात करूं, दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी जिसके जिसके ऊपर थोड़े समय पहले केस भी हुआ था कि उनके नूडल्स में कुछ एक, एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो हमारी सेहत को नुकसान पहुंच रहा है, और वो सालों से बेचे जा रहा है, लोग खाते जा रहे हैं। आप सोचिए, उसको पता था लेकिन उसको आपकी फिक्र नहीं थी, उसको अपने पैसों की फिक्र थी जो आप उसको कमा के देने वाले थे।
और यहाँ फर्क आता है कि यहाँ पहले आपकी सेहत के बारे में सोचा जाता है और ये सिर्फ बोलने के लिए नहीं है, आप पैकेट के पीछे, हर पैकेट के पीछे जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है उसके अनुसार आपको पीछे जो एन एफ टीज मिलती है, इंग्रेडिएंट्स मिलते हैं, वो ये प्रूव करते हैं कि हमारे प्रोडक्ट किस तरह बोलने के लिए नहीं, सही में हेल्दी है। और इस चीज को बस हमें लोगों तक जितना जल्दी हो सके पहुंचाना है, हमेशा सही चुनना है। अपने आहार को अगर आप सही रखेंगे तो आप हर चीज आपकी लाइफ में सही होने वाली है। प्रोडक्ट्स की हम शॉर्ट में बात करेंगे, वैसे तो हम रेगुलर बात करते ही आ रहे हैं, बट मैं आपको शॉर्ट में बताऊंगा, समय का अभाव है। वेजिटेरियन बाइट जो एक कंप्लीट रिप्लेसमेंट है नॉनवेज का, तो जिन लोगों को हमें रेस्टोरेंट वगैरह में जो हमको टारगेट करना है वो इस प्रोडक्ट को और प्रोटीज को करना है। बेसिकली ये प्रोडक्ट नॉनवेज का रिप्लेसमेंट है। नॉनवेज जिस तरह आप सबको पता है, नॉनवेज जिस तरह बनता है उस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। ग्रेवी बना लीजिए, टिक्का बना लीजिए, स्टार्टर बना लीजिए, हर चीज जो नॉनवेज से बनती है, चाहे वो बटर चिकन हो तो वेजिटेरियन बाइट को आप बटर चिकन की ग्रेवी, बटर चिकन का जो ग्रेवी होता है बटर का, वो उसमें डाल लीजिए। चाहे आप जो, जो भी ग्रेवी आती है, मुझे भी आइडिया नहीं है नॉनवेज का, बट जो भी ग्रेवीज आती है उसमें ये कन्वर्ट हो जाता है। टिक्काज आप इसका बना सकते हैं। तो ये सारी चीजें एक वेज नॉनवेज का रिप्लेसमेंट है। और इसकी मैं पिछली मीटिंग में भी बताया था, जो हमारे एक साथी है मुंबई से, उन्होंने क्या किया था कि तीन होटल को पकड़ा था, वेजिटेरियन बाइट वहां पे जाके दिया था और खुद दो दिन बाद कस्टमर बन के फोन किया कि मुझे नॉनवेज का रिप्लेसमेंट चाहिए। और ऐसे करके उन्होंने दो तीन बार फोन किया, जिस वजह से रेस्टोरेंट वाले को लगा कि हाँ इस प्रोडक्ट की डिमांड है, उसने रखना चालू किया, रखना चालू किया तो नेचुरली लोगों ने मेन्यू से ऑर्डर किया और बहुत बड़े लेवल पे आज की तारीख में ये वेजिटेरियन बाइट वो लगभग एक लाख का वेजिटेरियन बाइट हर महीने बेच देते हैं। तो ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो, जो रेस्टोरेंट वाली इंडस्ट्री है उसको टारगेट किया जा सकता है। अगर वेज बाइट क्या है, अगर मैं आपको संक्षिप्त में बताऊं तो हंड्रेड परसेंट वेजिटेरियन है, स्वाद में और बनावट में मांस के समान है, रेफ्रिजरेशन की आवश्यकता इसमें नहीं है। ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। रेस्टोरेंट में आप जाओगे उनको, उनको ऐसी चीज नहीं चाहिए जो दो दिन में खराब हो जाए, क्योंकि उनकी कॉस्ट है वो। और अगर आप एक ऐसा प्रोडक्ट दे जो वो बारह महीने तक, अगर नॉनवेज भी वो लेके आता है तो उसको दो दिन में यूज करना पड़ता है, लेकिन अगर आप ऐसा प्रोडक्ट देंगे जिसको रख सकते हैं बारह महीने तक, तो हंड्रेड परसेंट इस प्रोडक्ट के प्रति वो आकर्षित होगा। और अगर मैं प्लांट बेस्ड मीट इंडस्ट्री की भी बात करूं तो गुड डॉट के अलावा जितनी भी कंपनी मौजूद है आज भारत में, किसी के पास ऐसा प्रोडक्ट नहीं है जो इसको रेफ्रिजरेशन के बिना रखा जा सके। किसी के पास, सबके प्रोडक्ट को आपको रेफ्रिजरेशन में रखना पड़ता है। सिर्फ गुड डॉट ने एक ऐसी टेक्नोलॉजी हमने मेहनत करके निकाली है कि जिसकी वजह से आप इसको नॉर्मल रूम टेम्परेचर में रख सकते हैं। ये एक, एक और एडवांटेज है जो आप लोगों को बता सकते हैं। उसके बाद प्रोटीन हाई न्यूट्रिशन है, आप लोगों को पता है, पकाने के लिए तैयार है। नॉनवेज को तो आपको धोना पड़ता है, बॉईल करना पड़ता है, बहुत सारी चीजें। आपने वेज बाइट को खोला, ग्रेवी में डाला, पकाया और रेडी। बारह महीने की शेल्फ लाइफ है, वीगन है, पौधों आधारित मांस है। तो ये सारे पॉइंट है जिसको अलग अलग आदमी की नीड अलग होती है। रेस्टोरेंट वाले को सस्ता चाहिए, रेफ्रिजरेशन मुक्त चाहिए, उसको न्यूट्रिशन से इतना मतलब नहीं है, तो आप उसको वैसे बताइए। किसी को रिटेल में बेच रहे हैं उसको न्यूट्रिशन से मतलब है क्योंकि उसको अपनी सेहत की परवाह है, तो उसको आप बताइए कि नॉन वेज में और वेज में क्या डिफरेंस होता है न्यूट्रिशन का। ऐसे करके हर आदमी की नीड को आइडेंटिफाई करिए आप, और उसकी नीड के अनुसार वेज बाइट में वो कौन सी क्वालिटी है जो उसकी नीड पूरी कर सकती है वो आप लोगों को बताइए। और हर प्रोडक्ट के साथ ऐसे ही करना चाहिए हमें कि हमें जिसको हम बेच रहे हैं, अगर मैं एक रेस्टोरेंट वालों को जाके बोलूंगा कि वेजिटेरियन बाइट में 25% प्रोटीन है, 16% डाइटरी फाइबर है, ये आपके पाचन को स्वस्थ रखेगा, तो बोलेगा मुझे मतलब नहीं है कि पाचन को स्व-, उसको मतलब ये है कि इस प्रोडक्ट की कॉस्ट क्या है, उसको मतलब ये है कि इसको मैं कितने दिन तक रख सकता हूँ और कितने पोर्शन बना सकता हूँ। तो हर आदमी की नीड अलग होती है, वो गलत नहीं है अपनी जगह, वो अपनी जगह सही है। आपको बस उसकी नीड को आइडेंटिफाई करके उस प्रोडक्ट को उस वे में प्रमोट करना है। उसके बाद प्रोटीज और प्रोटीज प्लस की मैं बात करूं, ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जो रेस्टोरेंट में इसकी कॉस्ट की वजह से बेचा जा सकता है, क्योंकि एक बहुत सस्ता प्रोडक्ट है जिसमें आपको बॉईल करने के बाद 175 ग्राम आपके 600 ग्राम के बराबर हो जाता है। और ये प्रोडक्ट में किसी भी वेज या नॉन वेज के मुकाबले ज्यादा प्रोटीन आपको मिलेगा, ज्यादा डाइटरी फाइबर मिलेगा। चाहे वो पालक, भिंडी, लौकी, आलू हम सब लोग खाते हैं, लेकिन उसमें प्रोटीन नहीं मिलता। इस वजह से एक नॉर्मल आदमी, वेज आदमी नॉन वेज की तरफ भागता है क्योंकि इसको प्रोटीन नहीं मिल पाता और उसको पता भी नहीं है कि, अ, वेज में और प्रोटीन कहाँ से मिलेगा, ज्यादा से ज्यादा वो दाल खा लेगा। लेकिन प्रोटीज के माध्यम से अब आप लोगों में, वेजिटेरियन लोगों में, ये प्रोडक्ट खास तौर पे वेजिटेरियन लोगों के लिए, ये दोनों प्रोडक्ट, उनमें आप अवेयरनेस फैला सकते हैं कि हम तुम लोग जो वेजिटेरियन हो और तुम तुम्हारी जो प्रोटीन की कमी पूरी नहीं हो पा रही, तो उस कमी को पूरा करने के लिए तुम्हें नॉनवेज की तरफ नहीं जाना है, तुम्हें गुड डॉट का प्रोटीज या प्रोटीज प्लस इस्तेमाल करना है, जिससे तुम्हारी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट भी पूरी हो जाएगी और डाइटरी फाइबर जो खाने को पचाने का काम करता है वो भी पूरा किया जा सकता है। प्रोटीज एक मैजिक मेकर है। अगर रेस्टोरेंट की बात करूं तो अनगिनत रेसिपीज इससे बनाई जा सकती है। भुर्जी हो गया, कटलेट हो गया, पकौड़े हो गए, सैंडविच हो गया, खीर हो गई, दही वड़े में हो गया, कुल्फी हो गई, मंचूरियन स्टाइल में। तो ये रेस्टोरेंट वालों को तब अट्रैक्ट करता है जब इसकी कॉस्ट उनको पता चलती है कि जिस पनीर को वो लोग खरीदते हैं या जिस चिकन को वो खरीदते हैं उसके मुकाबले ये आधी रेट में उनको पड़ने वाला है। एक स्लाइड है शायद तक अभी मेरी इस प्रेजेंटेशन में नहीं है, अगली बार मैं आपको दिखाऊंगा, जो बताएगा कि पनीर चिली, प्रोटीज चिली और चिकन चिली का अगर हम डिफरेंस करेंगे तो आधे, अ, पनीर से आधी रेट में और चिकन से तो 1/4 रेट में आपको, अ, अ, प्रोटीज पड़ता है। और बहुत लोग काम कर रहे हैं। ये रिसेंट 2 दिन पहले मेरा, मेरे को एक, अ, अ, हमारी टीम को एक फोटो मिला है, चौधरी फूड्स करके एक कोई रेस्टोरेंट था, अ, हरियाणा में, अ, सॉरी महाराष्ट्र में, तो वहां पे उन्होंने प्रोटीज प्लस को वहां के ओनर को ट्राई कराया और सक्सेसफुली प्रोटीज को वहां पे इंट्रोड्यूस करा दिया, प्रोटीज प्लस को। तो लोग कर रहे हैं। अब आपको ये करना है कि आपको मैंने जैसे स्टार्टिंग में भी बोला, हम सब लोग यूज कर रहे हैं, लेकिन हमें अब इसको कमर्शियल लेवल पे ले जाना पड़ेगा अगर हमें उस आठ हजार करोड़ मार्केट शेयर में से अपना शेयर अलग करना है तो, और वो बटेगा तो हम सब में ही बटेगा अगर हम लोग सब मिलके काम करेंगे तो। उसके बाद गुडसिप की बात करें, गुडसिप आप सब जानते हैं एक हेल्दी रिप्लेसमेंट है जो ऑल सीजन ड्रिंक है। सबसे खासियत ये है, आज आप किसी सोडे वाले के पास भी जाएंगे तो उसका बिजनेस सिर्फ गर्मियों में चलता है। आप एक लेमन टी वाले के पास जाएंगे तो उसका बिजनेस सिर्फ सर्दियों में चलता है। उन दोनों के पास ऐसा, उनको अपना बिजनेस चेंज करना पड़ता है। अगर सर्दी आएगी तो कुछ और बेचते हैं, गर्मी आती है तो फिर से सोडा बेचेंगे या ठंडी चीजें बेचेंगे, तो उनको बिजनेस शिफ्ट करना पड़ता है क्योंकि उनके जो प्रोडक्ट कैटेगरी है वो सिर्फ एक पर्पस को सॉल्व करती है। लेकिन गुडसिप एक ऐसा प्रोडक्ट है जो ऑल सीजन ड्रिंक है। अभी बारिश का दौर है, कोविड आ गया है, गर्म चीजों का सेवन करना है तो हम गुडसिप को गर्म तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि सीजन कोई भी हो, चाहे गर्मी हो, चाहे सर्दी हो, चाहे बारिश हो, ये एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसको आप hundred percent all the year round the clock use कर सकते हैं। तो इस प्रोडक्ट की जो कैपेबिलिटी है वो बहुत बड़ी है क्योंकि ये रिप्लेसमेंट बन जाता है हमारे जितने भी सारी कोल्ड ड्रिंक्स हैं, चाहे केमिकल वाले शरबत जो मार्केट में लिक्विड आता है, या फिर हमारा जो बाहर जो आने वाले एसिडिटी रिलीफ के जो प्रोडक्ट्स है, उन सबका रिप्लेसमेंट है। और इस प्रोडक्ट की ताकत RCM डिस्ट्रीब्यूटर ने हमें बताई, एसोसिएट बायर ने बताई कि ये सिर्फ पानी में मिलाने के लायक के लिए नहीं है। इसको आप सोडे में डालिए, आम पन्ना में डालिए, शहद में डालिए, गर्म पानी में डालिए, दही में डालिए, आइस कैंडी में डालिए, और रिसेंटली हमने इसे लस्सी में भी डाला है। और भिलवाड़ा, अगर आप में से किसी की अकेडमी आने वाले समय में होने वाली है तो हमने एक नया कैंटीन चालू किया है जो हमारा ट्रेनिंग हॉल है उसके जस्ट बाहर, जहाँ पे आपको गुडसिप का दही और गुडसिप की लस्सी, साथ ही साथ और जितने भी हमारे प्रोडक्ट है सब्सिडाइज रेट, मतलब हाईएस्ट चीज ही थर्टी रुपीज की है, सारी रेंज फ्री में गुडसिप। एक बहुत शानदार मेन्यू हमने बनाया है मेरे फोन में, मैं आपको दिखाऊंगा। तो अब जब भी आप भिलवाड़ा जाएंगे तो आपके लिए एक एक्सपीरियंस सेंटर हम लोगों ने वहां पे तैयार किया है। और अगर आप में से कोई उससे इम्प्रेस होता है और आपको लगता है कि आपके शहर में भी, आपकी पीयूसी में भी उसको आपको खोलना है, तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट करिएगा। लेकिन अगली बार जब भिलवाड़ा जाइएगा तो उस जो हमारा एक्सपीरियंस सेंटर है वो हमने मॉडल इसीलिए बनाया है कि वहां से आप लोग उसको कैसे अपने शहर में कॉपी कर सकते हैं, उसके रास्ते आपके लिए खुले। तो अगली बार जब भी आप भिलवाड़ा जाए तो आप जरूर लेके जाइएगा। मैं कोशिश करता हूँ मेरे फोन से आपको दिखाने की, अगर मैं दिखा पाता हूँ तो एक बार। I guess अगर आप देख पा रहे हैं तो ये मेन्यू है, कुछ दिख रहा है आपको?
नहीं नहीं आया अभी सर।
नहीं आएगा ना? चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको मीटिंग के एंड में इसको मेरे लैपटॉप में लेके आपको दिखाऊंगा। तो एक बहुत ही शानदार आपको ऑप्शन मिलता है, अगर आप इससे अपना खुद का भी बिजनेस चालू करना चाहते हैं तो किस तरह आप गुड डॉट के सभी प्रोडक्ट को यूज करके एक शानदार सा स्टॉल लगा सकते हैं। गुडसिप का, गुडसिप पे भी बहुत बड़ा काम हो रहा है। ये भी एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसपे मेडिकल पे बेचा जा सकता है। ये इंडिया से काफी फोटोज हमें रेगुलर मिलते रहते हैं जिसमें बड़ी बड़ी क्वांटिटी में इस प्रोडक्ट को बेचा जा रहा है मेडिकल शॉप्स पे, अलग अलग जगह पे। और इस प्रोडक्ट को अगर यकीन मानिए, ये प्रोडक्ट सिर्फ एक बार ट्राई करने की बात है, एक बार ट्राई कर लिया मतलब डिब्बा का डिब्बा बिकेगा। जैसे इसका हम मैंने हमने जो गुड डॉट ने पर्सनली जो किया है, उदयपुर एक झीलों की नगरी है, आप सब लोग जानते हैं, आप में से काफी लोग उदयपुर ट्रिप में आए भी है। फतेह सागर अगर आप में से कई लोग गए हैं, जो यहाँ की सबसे सुंदर लेक है, वहां पे सुबह लोग वॉकिंग करने, एक्सरसाइज करने आते हैं। और हमने सिर्फ एक महीने वहां पे हमारा स्टॉल लगाया, जहाँ पे हमने लोगों को छोटे छोटे कप में फ्री में गुडसिप को टेस्ट करवाया और वहां पे हमने सेल के लिए भी रखा। और यकीन मानिए डिब्बे के डिब्बे लोग रोज चार चार पांच पांच हजार की हमारी वहाँ सेल होती थी इतने, क्योंकि लोग सुबह वॉकिंग करने जो आते थे वो डिब्बा का डिब्बा ले जाते थे। आपने थोड़ा सा हमने गर्म टेस्ट कराया, अगर मौसम ठंडा है तो, और मौसम गर्म है तो ठंडा टेस्ट करवाया, और उन्होंने इतना सा कप हमारा इन्वेस्टमेंट हुआ और लोगों ने उसको पिया और बहुत अच्छे रिजल्ट उसके हमको मिले। और उसके बाद पूरे उदयपुर शहर में गुडसिप के बारे में लोगों को और अच्छे से पता चल गया। तो ये एक्टिविटीज है जो आप अपने शहर में कर सकते हैं। उसके बाद नूडल्स की बात करूंगा। नूडल्स आप सब लोग, मैंने स्टार्टिंग में बताया कि हमारे नूडल्स वर्ल्ड के, इंडिया के नहीं वर्ल्ड के सबसे हेल्दी नूडल्स है। अब इसके कमर्शियल फायदे, कमर्शियली इसको कैसे यूज करना है, तो आपको जैसे मैंने मोमोज के बारे में बात कराया, नूडल्स भी पूरे भारत में खाया जाता है। नूडल्स का मार्केट भी बहुत ज्यादा बड़ा है, अलग अलग प्रकार की नूडल्स। आप जब भीलवाड़ा आएंगे तो हमारे जो नूडल्स हमने बनाई है, एक तो वेजी नूडल्स है, एक सूपी नूडल्स है, एक एक हमारी चाइनीज नूडल है, एक नूडल्स भेल है। तो चार पांच वेराइटी की नूडल्स हम लोगों ने आपके लिए RCM वर्ल्ड में ग्रोथ सेंटर में आप लोगों की कैंटीन में हमारे उसमें लगाई है। तो इसकी बहुत सारी वेराइटीज बनाई जा सकती है और जो इसकी नॉन स्टिकी नेचर है, हाई प्रोटीन नेचर है, वो हम हमारे इस प्रोडक्ट को बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव बना देता है मार्केट में अवेलेबल किसी भी नूडल्स के। लेकिन हाँ, ये मैं मानता हूँ क्योंकि जो लोग रेस्टोरेंट वाला बिजनेस करते हैं उनके लिए कॉस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उनको सेहत की परवाह नहीं होती। तो इस प्रोडक्ट को आप, मेरी जो राय है उस प्रोडक्ट को आप ज्यादातर रिटेल करिए, लोगों के घरों तक पहुंचाइए। ये एक ऐसा प्रोडक्ट है, अगर घर में लोगों ने बदल दिया तो मार्केट को भी बदलना पड़ेगा। अगर मुझे, मैंने घर में किसी चीज को यूज करना चालू कर दिया तो मैं बाहर भी वही चीज एक्सपेक्ट करता हूँ। जैसे हम अगर घर में हेल्थ गार्ड ऑयल यूज करते हैं तो हम बाहर जाते तो हम ये ये कामना करते कि हेल्थ गार्ड में पका खाना ही हमें मिले ताकि हमारी सेहत को नुकसान ना हो। तो इस प्रोडक्ट को, नूडल्स को हमें लोगों के घरों तक पहुंचाना है ताकि नेचुरली मार्केट से भी इसकी डिमांड धीरे धीरे डेवलप हो जाए।
सही।
तो जो मकसद है घर घर गुड डॉट, हर घर गुड डॉट, उस पर हमें काम करना है आने वाले कुछ समय में। और शानदार गेट सेट गोल टारगेट आप लोगों को पता ही है, हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं, लेकिन जिनको नहीं पता उनको मैं थोड़ा सा बताऊंगा। गेट सेट गोल टारगेट जो एक जून से लेकर तीस सितंबर के बीच में आप में से काफी लोग इसको कर भी रहे हैं, नहीं भी कर रहे तो अभी भी मौका है आपके पास, क्योंकि एक मंथली टारगेट नहीं है, चार महीने के दौरान कभी भी किया जा सकता है। और इस टारगेट के दो जो एलिमेंट है वो है good dot goodness star meet, जो एक इक्कीस बाईस शहरों में होने वाली है, क्योंकि हमें बहुत ज्यादा डिमांड आई। पहले इक्कीस शहर थे, लेकिन विशाखापट्टनम से हमें बोला गया कि सर हमारे यहाँ पे बहुत बड़ी संख्या में लोग क्वालिफाई करेंगे, तो हमने उसको भी ऐड किया। तो ये एक शानदार वन डे इवेंट होने वाला है जिसमें आपको आपका सेलिब्रेशन होगा, शानदार ट्रेनिंग मिलेगी, स्पेशल ट्रेनिंग सेलिंग स्किल्स पे मिलेगी, गुड डॉट लंच मिलेगा, उसके अलावा आपको एंटरटेनमेंट मिलेगा। तो ये इक्कीस शहरों में आप लोगों के बीच में होने वाला है। अपने किसी भी नजदीकी शहर या जिस भी शहर में अगर आपको फॉर एग्जाम्पल घूमने जाना है, गोवा में इसको अटेंड करना है, तो आप गोवा में भी अटेंड कर सकते हैं, कलकत्ता में कर सकते हैं, सिलीगुड़ी में कर सकते हैं, जहां पे आपकी इच्छा हो पूरे भारत में आप इसको अटेंड कर सकते हैं। और इसके अलावा जो सबसे अट्रैक्टिव पार्ट है इस ऑफर का वो है good dot goodness star meet के बाद good dot golden fest target, जो दिल्ली में होने वाला है, भारत की राजधानी में। और इस इवेंट जो एसोसिएट बायर्स का सबसे बड़ा इवेंट होने वाला है, उसके मुख्य अतिथि होने वाले हैं स्वयं गोल्ड मेडलिस्ट नीरज चोपड़ा। तो आप सोचिए जो इंस्पिरेशन स्टोरी, मैंने आपको क्या बोला कि बड़े आदमी की बात हम सुनते हैं ना तो ही हम यकीन करते हैं, और वो बड़ा आदमी जिसको जिसने भारत को स्वर्ण पदक दिलाया, प्रधानमंत्री हो चाहे राष्ट्रपति हो, जिसने पर्सनली उस व्यक्ति से मिलकर उसको बधाई दी, वो व्यक्ति जब हमारे बीच में होगा और वो बताएगा कि उसने कैसे मेहनत करके एक हरियाणा के छोटे से गांव से निकल के भारत को ओलंपिक दिलाया है, तो वो कितना शानदार और हमारे लिए लाइफ का कितना बड़ा मूवमेंट होने वाला है, ये हमारे लिए सोचने वाली बात है। और आरसीएम बिजनेस माहौल का बिजनेस है, हम लोगों सब हम हम लोगों को सबको पता है। अगर हम उस माहौल में जाएंगे, उस मोटिवेशन को लेके आएंगे और उसमें भी हमारा अगर सेलिब्रेशन होगा, तो ये चीज हमारे लाइफ में अचीवमेंट्स हम याद करते हैं। हम हमारे फेलियर्स को कभी याद नहीं करना चाहते, लेकिन हम हमारे अचीवमेंट्स को याद करना चाहते हैं। और हमारी दीवार पे जब वो फ्रेम होगा अचीवमेंट, तो वो हमारे लिए गर्व की बात होगी। पैसे के बाद अगर इंसान को इस दुनिया में किसी चीज की जरूरत है तो वो सम्मान की है। वो सम्मान आप लोगों को, हम लोगों को यहाँ पे मिलने वाला है। नेशनल इवेंट है, हजारों लोगों के सामने सेलिब्रेशन करने का मौका है। ऑफर को फिर से एक बार एक्सप्लेन करूंगा मैं। जो लोग कर रहे हैं वेल एंड गुड, जो लोग नहीं कर रहे अभी भी मौका है, कैसे करना है वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। एक जून से लेके तीस सितंबर 2022 के दौरान अगर आप गुड डॉट का इस पूरे चार महीने के दौरान, यानी कि ये मंथली टारगेट नहीं है, चार महीने में जब आपकी इच्छा है तब आप इस टारगेट को चाहे एक दिन में पूरा करिए, चाहे एक महीने में पूरा करिए, चाहे चार महीने थोड़ा थोड़ा करके पूरा करिए, ये आपके ऊपर है। पहला जो इसमें सेक्शन है, क्लब है, वो है डायमंड, जहाँ पे आपको गुड डॉट से पांच हजार से लेकर नौ हजार नौ सौ निन्यानवे पीवी करना है और उतना का उतना आपका RCM अदर प्रोडक्ट से भी होना चाहिए। तो उसमें आपको good dot goodness star meet में फ्री एंट्री मिलती है सिंगल, यानी कि जो इवेंट हमारा इक्कीस बाईस शहरों में होने वाला है उसमें आपको एंट्री फ्री मिलती है। आपका सेलिब्रेशन यानी होता है सिर्फ एंट्री मिलेगी, लंच मिलेगा आपको, ट्रेनिंग मिलेगी, एंटरटेनमेंट मिलेगा, सेलिब्रेशन के अलावा आपको हर चीज वहां पे मिलती है। ट्रेनिंग किट हमको आपको देने वाले हैं जो हजारों रुपए की कीमत का होने वाला है। उसके अलावा एक ई सर्टिफिकेट मिलेगा जो नीरज चोपड़ा की साइन किया हुआ है। जो ट्रेनिंग किट है वो आपको हर प्रोडक्ट की डिटेल बुकलेट्स मिलने वाली है, जिस बुकलेट के माध्यम से आप अपने बिजनेस को और तेजी से आगे बढ़ाने वाले हैं। एक्सक्लूसिव बुकलेट है जो अभी तक तैयार हो रही है हमारे बैकएंड में, लेकिन अभी तक किसी के पास नहीं है, वो बुकलेट्स आपको मिलने वाली है इस टारगेट के माध्यम से। उसके बाद अगर आप दस हजार से लेके चौबीस हजार नौ सौ निन्यानवे पीवी करते हैं, जो मुझे लगता है कि हर हर एसोसिएट बायर को करना ही चाहिए, क्योंकि इसमें मैक्सिमम बेनिफिट जो हम ले सकते हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। आपको सबसे पहले जो स्टार्स मीट है बाईस शहरों में, उसमें सिंगल एंट्री मिलती है। उस स्टार्स मीट में आपका सेलिब्रेशन भी हो जाता है फिर ये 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 स्लैब में आने के बाद, और आपको जो दिल्ली में होने वाला नीरज चोपड़ा वाले इवेंट में सिंगल एंट्री भी वहां पे फ्री मिल जाती है। और उसके अलावा नीरज चोपड़ा का साइन किया हुआ टी शर्ट मिलता है, ट्रेनिंग किट आपको मिलेगा, एडवांस ई सर्टिफिकेट और good dot special training online session हर महीने एक साल के लिए। अब ये सेशन वो सेशन होने वाले हैं जब हम वन टू वन डिस्कस करेंगे कि आपको क्या परेशानी आ रही है बिजनेस को बढ़ाने में। हम आपको वन टू वन टिप्स देंगे कि आपकी अगर उस होटल को आपको क्रैक करना है तो कैसे आपको उसको क्रैक करना है, कैसे आपको उसको कॉस्टिंग बतानी है, कैसी डिश आपको बना के, मतलब वन टू वन आपको इस इस हर महीने एक सेशन मिलेगा जहां पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि हमें बिजनेस को कैसे आगे बढ़ाना है, और जो लोग कर रहे बिजनेस वो भी इसमें मौजूद होंगे तो उनसे हम एक्सपीरियंस लेंगे, और जो नहीं कर पा रहे उनको हम बताएंगे कि कैसे करना है। तो ये जो एक सेशन है बहुत पर्सनलाइज होने वाला है और जो आपके गुड डॉट के बिजनेस को एक बहुत बड़ी छलांग दे सकता है। तो इसलिए ये एक ऐसा स्लैब है गुड डॉट सुपर डायमंड जो हम सबको करना चाहिए, जिससे मैक्सिमम बेनिफिट जो आपको एक नॉर्मल बेनिफिट इतना तो मिलना ही चाहिए वो आपको यहाँ पे मिल जाता है। लेकिन अगर आपके आप और बड़ा कुछ आपके अचीवमेंट को और बड़ा ले जाना चाहते हैं तो पच्चीस हजार प्लस पीवी आपको चार महीने मिला के करना है और पच्चीस हजार आपका RCM अदर प्रोडक्ट से होना चाहिए, जिसमें आपको ऑब्वियसली स्टार्स मीट में सिंगल एंट्री फ्री मिलती है। गोल्डन फेस्ट यानी कि दिल्ली वाले इवेंट में, नीरज चोपड़ा वाले इवेंट में आपको कपल एंट्री फ्री मिलती है और आप आपका कपल सेलिब्रेशन भी वहां पे होता है पूरे भारत के सामने। तो एक शानदार मौका है क्योंकि सारे को लीडर्स मौजूद होंगे, आदरणीय टीसी सर मौजूद होंगे, नीरज चोपड़ा होंगे और भी बड़ी बड़ी हस्तियां होने वाली है, क्योंकि हम लोग, हमारा यही प्लान है कि बड़ी बड़ी हस्तियों को, मिनिस्टर्स को, सबको हम बुलाने की पूरे प्रयास करेंगे। लेकिन नीरज चोपड़ा जी तो है ही है, कोई लीडर्स तो है ही है, टी टीसी सर तो है ही है। इसके अलावा भी बहुत बड़ी बड़ी पर्सनैलिटीज होने वाली है, उनके सामने आपका कपल सेलिब्रेशन करवाने का मौका आपको यहाँ पे मिलता है। उसके अलावा आपका सम्मान होगा जो बाईस शहरों में है। उसके अलावा एक नेहरू जैकेट जैसा जैकेट मैंने पहन रखा है, वैसा जैकेट आपको मिलता है, नेहरू जैकेट, जिसकी कीमत चार पाँच हजार के आसपास एकदम प्रीमियम क्वालिटी का। उसके अलावा ट्रेनिंग किट आपको मिलता है, ई सर्टिफिकेट यहाँ पे आपको मिलता है, स्पेशल सेशन जो आपको पहले मिला था वो मिलता ही है, साथ ही साथ कुकिंग का भी आपको सेशन मिलेगा। अगर आपको कुछ चीजें बनाने में समस्या आ रही है लोगों तक, लोगों को समझाने में, तो उन चीजों को बनाना कैसे है उसका भी कस्टमाइज सेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है। उसके बाद एक <clears throat> इस ये आपको हर महीने मिलेगा एक साल तक, यानी कि बारह सेशन मिलते हैं। और फिर पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का एक सेशन आपको मिलेगा जहाँ पे इंडस्ट्री एक्सपर्ट, जैसे हमारा सपनों की उड़ान करके एक सीरीज था जिसमें अर्चना जी, जिनको बहुत आप लोगों ने प्यार दिया, वैसे ही या फिर वो या फिर कोई और वैसा कोई इंडस्ट्री एक्सपर्ट आपकी पर्सनैलिटी को डेवलप कैसे करना है उसके बारे में भी आपको सेशन देगा। तो अपनी अपनी नीड आइडेंटिफाई कर सकते हैं आप। हमने सिंपल रखा है, ज्यादा कॉम्प्लिकेट करने की कोशिश नहीं की है। अगर आपको सिर्फ माहौल देखना है, ट्रेनिंग किट लेना है तो आप पहला स्लैब करिए, आपको सेलिब्रेशन चाहिए, पर्सनल आपको ट्रेनिंग चाहिए तो आप सेकंड स्लैब करिए, और आपको पूरे इंडिया के सामने अपने आप को अपने कपल कपल के साथ आपको सम्मानित होते देखना है तो पच्चीस हजार करके आप ये पूरा कर सकते हैं। तो हर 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 जने की, हर एसोसिएट बायर की नीड को हमने इसमें ध्यान रखा है। अगर विजुअलाइज करेंगे तो ये इमेज आपके सामने है। इस विजुअल में आप देख सकते हैं आपके लिए बहुत शानदार शानदार ट्रेनिंग, जैसे गुड डॉट नूडल्स की <clears throat> रेसिपी बुक अलग अलग तैयार हो चुके हैं, तैयारी में है, तो ये आपके बिजनेस को बढ़ाएगा। ई सर्टिफिकेट जो आपके घर पे फ्रेम हो सकता है, नीरज चोपड़ा का फोटो होगा, साइन होने वाले, टी शर्ट होने वाला है, नेहरू जैकेट में गुड डॉट की ब्रांडिंग होगी, सेलिब्रेशन होगा। तो ये सारे विजुअलाइज आप कर सकते हैं जो बेनिफिट्स हम आपको इस टारगेट के माध्यम से देने वाले हैं। उसके अलावा एक और चीज जिसके लिए बहुत पूरे भारत से हमें फोन आ रहे हैं कि सर हमें हमें टॉप ट्वेंटी फाइव में आना है, हमें नीरज चोपड़ा के साथ, कोर टीम के साथ, टीसी सर के साथ गाला डिनर करना है फाइव स्टार होटल में। तो वो अगर जून से लेकर सितंबर के दौरान टॉप ट्वेंटी फाइव में अगर आप आते हैं तो आपको एक शानदार मौका मिलता है नीरज चोपड़ा के साथ पांच सितारा होटल में गाला डिनर करने का, जिसमें आपके कोर लीडर्स और टीसी सर सब लोग मौजूद होने वाले। तो ये एक एक्सपीरियंस होगा जो आप लाइफ में कभी नहीं भूल सकते। एक दिल्ली की पांच सितारा होटल में एक गाला डिनर और साथ में बैठा होगा जिस जिस आदमी के साथ में भारत का प्रधानमंत्री जिसको बधाई देने जाता है, वो आदमी आपके साथ बैठ के खाना खाने वाला है। अगर आपका सपना उतना बड़ा है तो वो भी हमने आपको इसमें अवसर दिया है। तो अब आपके ऊपर है कि आप किस लेवल पे ले जाना चाहते हैं। लेकिन हमने जब इस ऑफर को लॉन्च किया था तो हमने सोचा था क्यों ना इस टारगेट को इतना सिंपल बना दिया जाए कि सिर्फ दो प्रोडक्ट से इस टारगेट को पूरा किया जा सके। एक सौ बाईस दिन का ये टोटल टारगेट है।
यानी कि एक जून से लेकर तीस सितंबर तक 122 दिन होते हैं। और संकल्प से ही सफलता मिलती है, जैसे टीसी सर आज तो मौजूद नहीं है हमारे बीच में, लेकिन सर हमेशा कहते हैं कि संकल्प से ही हमें सफलता मिलती है। तो वो संकल्प अगर हम ले ले सिर्फ दो प्रोडक्ट के साथ, यानी कि गुड डॉट नूडल्स और गुड सिप, और इन दो प्रोडक्ट को हम अगर डेली घर घर में पहुंचाए तो आप आसानी से इस टारगेट को पूरा कर सकते हैं। अब हमने एक कैलकुलेशन की थी, अगर आप 1 जून से लेकर 30 सितंबर 2022 के दौरान 122 दिन में 122 घर जाते हैं, तो गुडसिप को अगर आप 15 पैकेट यानी कि एक बॉक्स और नूडल्स को 15 पैकेट अगर आप रोज बेचते हैं तो आपका कुल बीवी 122 दिन में गुण पचास हजार हो जाता है, सिर्फ इन दो प्रोडक्ट से। और करना क्या है कि एक बॉक्स गुडसिप का रोज बेचना है और एक एक पंद्रह पैकेट नूडल्स, ये दोनों आसानी से बेचे जा सकते हैं। इसलिए हमने आपको समझाने के लिए इसमें वेज बाइट नहीं डाला, अगर वो मैं और डाल दूंगा तो आपका बिजनेस वॉल्यूम और पीवी और ज्यादा बढ़ सकता है। लेकिन हमने सोचा क्यों ना इस टारगेट को संकल्प के तौर पे लिया जाए और इन दो प्रोडक्ट पे संकल्प का काम किया जाए, और 122 दिन में 122 घर को भी अगर हम टारगेट करते हैं तो गुण पचास हजार बीवी होता है। लेकिन अब तो 122 दिन बाकी नहीं है, लगभग आज की मैं बात करूं तो चौपन दिन बाकी है। तो अगर गुण पचास हजार हमारा 122 दिन में होता है तो चौपन दिन में लगभग पच्चीस, बीस, पच्चीस हजार के आसपास आपका बीवी हो सकता है। अगर आज से आप संकल्प लेते हैं कि सिर्फ दो प्रोडक्ट, मैं नहीं कह रहा हूँ वेज बाइट आपके लिए डिफिकल्ट है, प्रोटीज आपके लिए डिफिकल्ट है, लेकिन गुडसिप और नूडल्स एक ऐसे प्रोडक्ट है जो ना आपको समझना है के लिए मुश्किल है, ना समझाने में मुश्किल है। एक बॉक्स, चाहे वो आप चाहे तो किसी आ, मेडिकल पे दे दीजिए, चाहे किसी आ, आ, किसी सोडे वाले को दे दीजिए, उसको बोले कि तू ये सोडा ट्राई कर, ऐसे करके आने वाले चौपन दिन में अगर आप टारगेट बना लेते हैं तो पच्चीस हजार का जो आपका जो मैक्सिमम बेनिफिट वाला स्लैब है स्टार डायमंड, वो आप आसानी से पूरा कर सकते हैं। मैंने आपको सिंपल सा फॉर्मूला दिया है, रोज एक गुडसिप का बॉक्स और एक आपका पंद्रह पैकेट का नूडल्स, जिसको कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप, अगर हम लोग हम, हम अपने आप को RCM का एसोसिएट बायर समझते हैं और सेलर मानते हैं अपने आप को, इतने सालों से हम लोग काम कर रहे हैं, तो इतना तो हमको करना ही चाहिए, नहीं तो फिर कहीं ना कहीं हमें कुछ गलती है कि हम अगर एक पैकेट एक बॉक्स गुडसिप का भी हम लोगों को समझा के नहीं दे पा रहे। तो, तो स्टार्टिंग में जो मैंने बोला था फिर से वही बोलूंगा कि दो चीजें, एक तो फ्यूचर नियॉन सिटी से इंस्पायर इंस्पायरिंग लेना है कि हमें पहले से तैयारी करनी है, और दूसरी चीज कि पेटीएम से ये लेना है कि हमें अपने आप को छोटा नहीं समझना है, क्योंकि हम छोटे ही किसी न किसी दिन बड़े होंगे। 2017 में हमने जब इस इस इंडस्ट्री को चालू किया था प्लांट बेस्ड मीट को, तो तब कोई बात नहीं करता था, तब लोग हमारा मजाक उड़ाते थे। आज आप नेट पे प्लांट बेस्ड मीट मीट का कोई भी आर्टिकल आप खुद सर्च कर लीजिएगा, लिखा हुआ आता है कि good dot is India's biggest plant based meat manufacturing company in India. तो यहाँ तक का सफर सिर्फ संकल्प से ही पूरा हुआ है, आप लोगों के सहयोग से ही पूरा हुआ है। और अगर ऐसे ही हम सब लोग मिलके काम करेंगे तो यकीन मानिए कितना भी बड़ा सेलिब्रिटी आ जाए, हम सबसे बड़े सेलिब्रिटी बन के उभरेंगे। यही कामना करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। कोशिश मैंने की है कम समय में आपको पूरी जानकारी देने की, उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपके लिए फ्रूटफुल रहा है। इसी तरह हम मिलके काम करेंगे और जानकारी लेंगे, और आप सबको मेरी कामना है कि दिल्ली में हम, मैं आप सबसे मिलूं नीरज चोपड़ा के साथ। Thank you so much. Over to you sir. जय RCM.
बहुत बहुत धन्यवाद चाहत सर, आपके द्वारा इतनी डिटेल में जानकारी सभी का मिला। और कहा जाता है प्रोडक्ट बिकता है नॉलेज से, ये कह सकते हैं कि प्रोडक्ट बिकता है विशेष नॉलेज से और एडवर्टीजमेंट से। तो प्रोडक्ट हमारे पास बहुत शानदार है, वर्ल्ड क्लास का है, नॉलेज भी हमको मिला। अब हमको करना है, करना है लोगों से मिलने का। इसमें आदरणीय टीसी सर कहते हैं कि प्रोडक्ट में सेल करने के लिए हमको लोगों से मिलना है। सेल का दूसरा काम है कि लोगों से मिलना। तो बहुत सारे आइडियाज आज चाहत सर ने दिया हम लोगों को रेस्टोरेंट के द्वारा, और बहुत सारे तरीके हैं, सोडा, मतलब प्रोडक्ट है और इसकी डिमांड ऑलरेडी मार्केट में है। तो मैं संकल्प लेता हूँ चाहत सर कि मैं स्टार डायमंड करूंगा इसमें,
Thank you.
और हफ्ते में दो रेस्टोरेंट से मैं मिलूंगा जिसमें गुड डाट के मैं प्रोडक्ट को प्रमोट करूंगा।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया,
और आगे हम सभी साथियों से लेते हैं, हमारी परंपरा है कि आज जो गुड डाट का ट्रेनिंग हुआ इतने शानदार, उससे जो ये संकल्प है, तो सबसे पहले हम लेते हैं खिलराज ओझा सर, आप आए।
Thank you Lakhan ji, thank you Chahat sir. तो जैसे संकल्प जो हमको लेना ही पड़ेगा, तो आज मेरा संकल्प ये है कि गुड डॉट को रोज मैं नया दस साथी को गुड डॉट के बारे में बात करूंगा और डेली 500 डीपी का गुड डॉट का सामान मैं सेल करूंगा। और कल से 20 नया साथी को गुड गुड डॉट का इस्तेमाल करने का संकल्प करवाऊंगा अपना टीम में। और 22 शहर में आपने जो बताया सर, इसमें कम से कम हम 10 शहर में तो लोगों को लेके जाएंगे। और मैं खुद सर अभी तक मेरा गुड डॉट का दस हजार जैसे <clears throat> पीवी हो चुका है, तो इसको मैं डायमंड स्टार डायमंड करने का कोशिश कर रहा हूँ। और मेरा टीम से सर 50 लोग diamond club good dot diamond club में जाएंगे और 20 लोग super diamond good dot super diamond में जाएंगे और दो साथी गुड डॉट स्टार डायमंड में जाएंगे सर। ये संकल्प मैं ले रहा हूँ सर।
बहुत बढ़िया,
बहुत बढ़िया सर, वेरी गुड। अगले कड़ी लेते हैं अनीता दीदी, आप आए। और थोड़ा सा निवेदन है कि साठ में जरूर करेंगे, सभी को मौका देना है।
Thank you sir, thank you.
हाँ
जी, गुड डॉट को मैं हर रोज यूज करती हूँ सर, मतलब कुछ जो भी बनाती हूँ उसको मैं नोट करती हूँ और मैं संकल्प ली हूँ कि तीसों दिन मैं यूज करूंगी। सर ज्यादा बोलने की मन नहीं है क्योंकि मेरी माँ आज छोड़ के चली गई तो थोड़ी दुख लग रही है सर, इसलिए आज हम नहीं बोल पाएंगे। Thank you.
हमारे तरफ से सच्ची श्रद्धांजलि ये होगी कि जो आदरणीय टीसी सर और आरसीएम माता ने जो संकल्प लिया था, उसके संकल्पों, उसके आदर्शों पे चल के हमको आगे आना है और यही हमारे तरफ से सबसे बड़ी श्रद्धांजलि होगी। तो अगले कड़ी में लेते हैं सिराज सर, आप आए।
जय सिंह सर। घर घर गुड डॉट, हर घर गुड डॉट, बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले हमारे माता श्री जी को मैं श्रद्धांजलि देता हूँ जो हमारे बीच में नहीं रहे। इसका हमको बहुत खेद, बहुत दुख है सर। उसका हम इजहार तो नहीं कर सकते, जो कुछ भावना हम व्यक्त कर सकते हैं सर। जो सुबह में मीटिंग के अंदर जो देखा हूँ सिचुएशन सर सुबह की, वो क्लाइमेक्स कुछ और ही था सर, कुछ उसके लिए बयान नहीं कर सकता मैं। और गुड डॉट वालों का बहुत बहुत धन्यवाद सर, जो बहुत कुछ बढ़िया कर रहे हैं काम। और हमारे ये है ख्वाहिश है कि ऊपर वाला जो है इनका और तरक्की दे। तो जो हमारा भीलवाड़ा का जो एकेडमिक प्रोग्राम था सर, बहुत बढ़िया था, उसमें कुछ चीज़ें मिली थी। मुझसे गुड डॉट से रिक्वेस्ट है कि रेसिपी बुक्स भी अगर अवेलेबल कराए हमारे पीयूसी सेंटर्स पर, वंडर वर्ल्ड पर, तो बहुत बेहतर रहेगा सर। इसके रिजल्ट्स बहुत आए सर। हमारे एलडी प्रोग्राम के अंदर ये बुक बताया तो लोग जो है सब जो ने डिमांड कर रहे हैं सर। और मैं ये रण लेता हूँ, यहाँ पर संकल्प लेता हूँ कि सर डेली जो है गुड्स पे कम से कम एक बॉक्स मैं अपना सेल करके बताऊंगा सर। ऑलरेडी मैं रेसिपी तो यूज कर रहा हूँ सर, सूप यूज कर रहा हूँ, वेगी सूप यूज कर रहा हूँ, टोमेटो सूप यूज कर रहा हूँ और सब कुछ लोगों को प्रमोट कर रहा हूँ सर। बहुत बहुत धन्यवाद। जय आर सी एम। लेकिन शब्द नहीं है सर, आज बोल नहीं सकता हूँ सर। जय आर सी एम सर।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपको। इसरार मलिक जी, इसरार जी, हाँ उसको निकाल लीजिए, आवाज अभी नहीं आ रहा है आपका, ईयरफोन निकाल के बोलिए।
सर।
हाँ आवाज क्लियर है आपका।
हाँ, जय आरसीएम सर। जैसे कि आज जो एक खबर सुबह मिली है उससे बहुत मन उदास है, बिल्कुल हम खुश नहीं हैं आज बिल्कुल भी। और अभी सर ने गुड डॉट की इतनी अच्छी ट्रेनिंग दी है कि बहुत सारे नए आइडियाज हमको उन्होंने दिए हैं। और मैं ऑलरेडी दस हज़ार बीवी पिछले महीने गुड डॉट्स कर चुका हूँ और अभी मैं गुड शिप और नूडल्स सबसे ज़्यादा सेल कर रहा हूँ। और बस मैं सर से एक सवाल ये पूछना चाहूँगा कि जैसे मैं पिछले महीने दस हज़ार पीवी वैसे पच्चीस हज़ार करता हूँ, टोटल टारगेट को करता हूँ हर महीने, उसमें दस हज़ार मैंने गुड डॉट से किया है, तो अगर मैं पंद्रह हज़ार और कर दूँ नेक्स्ट मंथ में, क्या वो पच्चीस हज़ार में माना जाएगा सर? अगर सुन पा रहे हैं सर।
हाँ मैं वही कह रहा हूँ। हाँ तो ये सबका मैं डाउट क्लियर करूंगा। चार महीने का है, आप आपका हम टोटल पीवी देखेंगे एक जून से लेके तीस सितंबर में टोटल आपने कितना किया। तो अगर आप पंद्रह और कर लेंगे तो आपका पच्चीस हो जाएगा। तो आप जो हमारा स्टार डायमंड है उसमें क्वालिफाई कर लेंगे।
Thank you sir, thank you. और मैं संकल्प लेता हूँ कि मैं जो भी आज ने आज
अगर उत, लेकिन आपका उतना का उतना RCM का तो होना ही चाहिए।
हाँ सर, मैं पच्चीस तो करता हूँ हर महीने।
हाँ हाँ तो हो जाएगा फिर आपका। अगर आप पंद्रह और कर लेते तो आप पंद्रह मतलब अभी करिए, भले सितंबर में करिए, जैसे भी आप करेंगे हो जाएगा।
ठीक है सर, और मैं संकल्प जी जी, और मैं संकल्प लेता हूँ सर, मैं भी सुबह वॉक, जहाँ पे लोग वॉक करने जाते हैं तो मैं वहाँ पे गुड सिप की फ्री में लोगों को चाय टेस्ट कराऊँ और फिर उसके बाद मैं वहाँ भी अपना प्रोडक्ट सेल करूँगा।
चाहत सर इसमें
आपने बहुत अच्छा आइडिया दिया है और मैं इसका बहुत बड़ा काम करके दिखाऊँगा सर आप। Thank you sir, जय
आ, आप खास तौर पे अगर गुडसिप के अगर इस तरीके को आप अपनाएँगे, हर शहर में एक जगह होती है जहाँ पे लोग सुबह घूमने जाते हैं, वहाँ पे कुछ नहीं, एक छोटा सा कैनपी लगा के भी हम लोग अगर करते हैं, आप खुद सब लोग करके देखिएगा, हंड्रेड परसेंट उसके बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेंगे, क्योंकि सुबह सुबह आदमी को कुछ हेल्दी चाहिए होता है पीने के लिए।
जी। जी जी, और जो आपने सर मशीन के बारे उसके बारे में थोड़ा सा एक बार बात में बता देना आप।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
ओके सर, thank
हाँ सर थोड़ा सा समय का
you. ठीक।
अगले कड़ी में लेते हैं जसमीत सिंह जी, साठ में रखें, जो संकल्प है वो रखना है।
सर नमस्कार। सर मैं ऑलरेडी ये काम को कर रहा हूँ, पर आज थोड़ा सा मेरे को क्लियर हुआ कि मैंने पच्चीस हजार वॉल्यूम करना है, जैसे मैंने स्टार डायमंड क्लब करना, तो सर मेरा क्लियर नहीं हुआ सर से दोबारा कुछ क्लियर कर सकते हैं सर?
क्लियर ये है कि सर कि एक जू, एक जून से लेके तीस सितंबर के दौरान कभी भी आप मतलब आपको हर महीने नहीं करना है, कभी भी करिए, भले एक दिन में करिए या एक महीने में, आपको पच्चीस हजार बीवी गुड डॉट से करना है और पच्चीस हजार बीवी आपका दूसरे RCM के प्रोडक्ट मिला के भी होना चाहिए इन चार महीनों के दौरान।
नहीं तो टोटल
और वो उसमें अदर अदर ब्रांड के प्रोडक्ट भी शामिल है, चाहे वो न्यूट्रीचार्ज है, कीसोल है, गामा है, वो सब भी इंक्लूड होगा उसमें।
सर ये टोटल इसके इसके प्रोडक्ट के ऊपर है, गुड डॉट के प्रोडक्ट के ऊपर या अदर सारे प्रोडक्ट के ऊपर? टोटल वॉल्यूम
पच्चीस हजार तो गुड डॉट होना चाहिए और पच्चीस हजार आपका अदर होना चाहिए अगर आप स्टार डायमंड टारगेट कर रहे हैं।
मतलब हर महीने
हर महीने नहीं, चार महीने मिला के।
जी।
अच्छा, चार महीने में मिला के होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं सर, ये तो दो महीने में हो जाएगा, कोई दिक्कत
हाँ वही, हाँ हाँ अभी भी कर सकते हो आप मतलब।
सर ये दो महीने में हो जाएगा, संकल्प है, कोई दिक्कत नहीं, टेंशन नहीं।
हाँ आप जब आपकी इच्छा हो अभी, नहीं तो सितंबर में करना है तो सितंबर में।
Thank you sir. ओके सर, उदयपुर वाला टूर नहीं छोड़ा, ये भी नहीं छोड़ते सर, नीरज नीरज से तो जरूर मिलेंगे।
बढ़िया बढ़िया सर, बहुत बढ़िया।
Thank you sir, मैं और मेरा बेटा दोनों तैयार है इस बिजनेस के लिए, इस इस कार्य के लिए।
चलिए बढ़िया बढ़िया, मिलते हैं फिर आपसे दिल्ली में।
Thank you sir.
Sure.
चलिए एक लेते हैं रहीसान दीदी, आप आए।
आवाज आ रही है सर?
हाँ आ रही दीदी आप।
सर ये मैं पूछ रही थी कि ये जो आ, बता रहे थे सर कि वो भेजेंगे रेसिपी की वीडियो भेजेंगे।
और जो भी डॉक्यूमेंट है रूल्स वो मिल जाएगा। अभी जो संकल्प पे बात चल रही है कि आज के ट्रेनिंग से आप अपने भी संकल्प लेना चाहते हैं।
हाँ सर मैं संकल्प जी सर मैं डेली गुड डॉट को यूज करूंगी और सेल भी करूंगी।
चलिए, और भी साथी से हम माफी चाहते हैं और सबका नहीं ले पाएंगे क्योंकि टाइम हमारा हो चुका है साढ़े नौ का। और जो भी साथी हैंड रेज करना चाहते हैं तो पहले से कर लिया करें ताकि उनका नाम पहले मौका मिल जाए, पहले नंबर आ जाए।
ओए सर सर।
आ, लेकिन आदरणीय टीसी सर कहते हैं कि नंबर यहाँ पे आए या ना आए, आप सबको अपनी संकल्प डायरी में जरूर लिखना है और जो भी आप सीख रहे हैं उसको मार्केट में जरूर उसका इस्तेमाल करें, तभी उस संकल्प डायरी का महत्व भी है।
तो मैं भी तो ठीक है।
और लिखित में रखें, जो भी आज आपने संकल्प लिया, चाहे डायमंड क्लब की हो, सुपर डायमंड क्लब की हो, स्टार डायमंड क्लब की हो, पीवी पीवी करने का है, तो ये जो है संकल्प में आना चाहिए। और संकल्प डायरी को डेली पढ़ना है और उसके हिसाब से शेड्यूल बनाना है।
है ना सर जी आ, वो।
तो ये अगर करते हैं तो आपके संकल्प पूरा होने पे होने की पूरी चांसेस होती है। नहीं तो होता यह है कि हम चाहते तो कुछ और है, होता कुछ और है, बहुत सारे हमारे चीज वो छूट जाता है। इसीलिए आदरणीय सर ने अपने पूरे जीवन का निचोड़ निकाल के अनुभव को उन्होंने रखा कि आखिर आखिर आदमी सफल क्यों नहीं हो पाता है। सब आदमी चाहता है सफल होना, लेकिन सफलता के पीछे सबसे बड़ा जो बाधक है वो है आदमी का आदत, टाल मटोल करने की आदत, कभी करें कभी ना करें की आदत। बहुत सारे ऐसी आदतें हैं जिसकी वजह से RCM जैसे महान सिस्टम के होते हुए बहुत कम लोग सफलता की उस परम सीमा में पहुंचते हैं। तो उसके पीछे कारण है दोस्तों आदत। तो आपको हम सभी लोगों को संकल्प के डायरी में लिखना है, जो भी टिप्स मिलता है। और बड़े हम सौभाग्यशाली हैं कि RCM जैसे महान सिस्टम के हम हिस्सा है और आदरणीय टीसी सर जैसे मार्गदर्शक और हमारे सभी ब्रांड पार्टनर्स जो डेली अलग-अलग प्रोडक्ट की डिटेल में जानकारी दे रहे हैं, विशेष ज्ञान हमको मिल रही है। इस विशेष ज्ञान का लाभ लेकर के हम अपने सारे सपने को पूरा कर सकते हैं और देश के नव निर्माण में महत्वपूर्ण योगदान दे सकते हैं। तो पुनः मैं आप सभी साथियों को बधाई देता हूं और उस दिवंगत आत्मा को की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना करता हूं। तो टाइम हमारी हो चुकी है, चाहे सर ओवर कर ले।
हाँ sir, thank you so much.